कि सांसद बनने के बाद एक जिमेदारी उनकी हो जाती है, तो भजपुरी इंडेस्टी को बहुत दूर छोड़ देते हैं, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि मनोज भिया ने कभी फिलिम के बारे में संसद भौन में आवाज उठाई है, ना ही रभी भिया उठाई है, ना मनोज यहां पर उसरे यहेरो बनके नाच रहे, नाच ने आता ना, यह वन टू टू तरी फोर भी पता नहीं है, उसको, क्ये वन टू टू तरी फोर के बाद नाच ना भी है, अगर हम हम एक रोर 80 लाग किसी हीरो को देंगे उससे अचा है कि हम तो एक रोर में तीन को फिल्म बना लेंगे हम खुदे हीरो बन जाते हैं तो होता क्या ना कि इंटर्टेन पर असर पड़ता है उससे एक आर्टिस जैसे मीर भाई है यह हमारे राजभिया है तो इन लोगों के अंदर अगर यह पाईसे लेते हैं तो आप अगर 5% सीन लिके जाते हो ना तो यह आपके सीन को 95% उपर करते हैं और उसको हैंडरेट कर जाते हैं तो मेरे कान को उस बिधा में ले गए हैं तपे हैं तब जाके आज यह दोनों 72 एक्टर बनके इनको हम देखते देखते बड़े हुए हमने भाईया को देखा था मुन्नी के पापा जब बजरंगी भाईजान आय थी तो मुन्नी के पापा का रोल भाईया ने किया था उसमें मैंने इनक को देखा था तो इतने बड़े-बड़े हिस्सा और इतने बड़े मर्दी मर्टी मर्टी देखे हैं हमारी फिलिम मर्टी ही है क्योंकि सारे Acteur मल्टी फ्लेक्स के ही हैं मुझे छोड़के मुझे मैग अरीजिनल सिनेमा का सी नेमा हीरो हूं बट मुझे लगता है कि बागी आप कम से कम 500 ठीटर लगवा दीजें यह उनको खुलवा दीजें मैं बिहार सरकार से भी अपील करूँगा कि जो बंद ठीटर है उनको सिर्फ खुलवा दीजें हमें कोई रेमुनेशन मत दिजिए हमें आपका सबसीडी चाहिए ही नहीं उसे सबसीडी के पैसे से आप ठीटर खुलवाएए जो कलाकार बहतर होगा वो परफॉर्म करेगा और लोगों को प्यार देगा एक सिनेमा हूल खुलेगा तो कम से कम वहां 40-50 दुकान खुलेगी तो कम से कम 40-50 परिवार जो है वो तो कम से कम बड़ा होगा ना तो हम बहतर सिनेमा बनाएंगे हमारे पास 1000 थियेटर होगा तो 1000 थियेटर के लिए हम सिनेमा बनाएंगे हम टीवी रिमोट पे नहीं आएंगे अब वही प्रॉब्लम है कि सबसीडी 50 फिल्मे में से 2 सिनेमा को मिलती है उसमें से कम से कम 48 सिनेमा का तो सबसीडी मिलता ही नहीं है तो मुझे कहने का मतलब कि उससे बहतर है कि सबसीडी के लालच में कलाकार मारे जा रहे है और बहतर कलाकार कोई खड़ा हो जाता है कोई एल्बम भी नहीं किया है वो कुछ नहीं किया है जीवन वो कुछ किया भी नहीं उसके बाद हीरो बनके बैठा हुआ है वो हीरोईन बनके बैठे हुए है तो मेरे कहने का मतलब कि मैं सरकार से भी और अपने टीनों सांसद भाई से यही अपील करूंगा कि प्लीज आप लोग सब्सिडी का रचिंता मद करिए आप हमें थीटर दे दीजिये हमें जगा दे दीजिये हम बहतर समान बचाएंगे तो हमारे समान को खरीदने दुनिया आएगी तो हमें एक जगा दे दीजी अपनी समान को बेचने के लिए पर दिर भी बाई मैं बोलूँ मैं एक मिट एक मिट मैं इस पात को बोलूँ गाए सांसदों वाले मैटर पर हमारे भोजबूरी के सांसद है हम लोग कैपेबल थे चीजों को हैंडल करके निकाल के निके जाने का वट हमने फिर भी सोचा क्यों नट्राइ किया जगा हमने ट्राइ कि पर दिर गिर लिखाल किया दूर इरे नौरी नो पिक अप किसी को कॉल किया तो कुछ बहाने बना दिये गए वो चीज़ां ऐसी होती है तो हमने उन पर ब्रेम नहीं किया क्योंकि जैसे भी कि सारी भाई ने बोला कि उनके पास बहुत सारी जिम्मेदारिया हैं उनके स्टेट की उनके राज की तो उनको वह हैंडल करना होता है भजपुरी चीज़े छोटी होती ही चली जाती है जब हम लोग उपर नीदल जाते हैं तो मुझे लगता है यह सारी नी भजपुरी देखे आज भजपुरी के वज़े से ही उनको पहचान में लिए आज उसानसद भी बने है तो भजपुरी का बहुत बड़ा उगदान है इस भासा का बहुत बड़ा उगदान है क्योंकि उन्होंन हो जाए हमारी सीनिमा बड़ा हो जाए हमारा फर्वेस बड़ा हो जाए हम भी साउत की तरह क्योंकि साउत में और हिंदी में थीटर जादा है उनको थीटर जादा मिलता है तो उनकी छोटी फिल्म भी बड़ी हो जाती है और हमारी बड़ी फिल्म छोटी होने का कारण है कि थियेटर नहीं है और हमारे पास समान नहीं है समान बहतर है और हर बात को समान बहतर नहीं होगा अब हर आदमी हिमत तो नहीं कर सकता है ना रंधबसंती की तरह बनाने की फिल्म आज इन्होंने हिमत किये अगर इनको recovery साथ कोड़ लगाए इस्वर करें कि मेरे भाई जल्दी से बीज़ेई होके आए और मुझे लगता है कि अब वो तीन लोग नहीं उठाए तो ये जाकर उठाए तो मैं कोशिश सब्क्रियर करूँगा कि आप लोग मेरे बड़े भाई हैं हीरो में मैं हूँ अभी तमें समाल रहा हूँ